जय माँ काली मित्रों, आपका मेरे चैनल maakalimaadurgashaktisamwad में स्वागत है। मित्रों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कीजिए जिससे मेरी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। मित्रों, आज का जो विषय है वो विषय ये है कि आप सभी जानते हैं कि हमारी जो नित्य पूजा होती है उसमें हम मंत्र जाप करते हैं और मंत्र जाप करते हुए हम माला का प्रयोग करते ही हैं। ऐसा कोई व्यक्ति होगा जो मंत्र जाप करने के लिए माला का प्रयोग ना करता हो। लेकिन अब ये बात आती है कि जो हम माला प्रयोग करते हैं, क्या वो माला हम हमारे लिए उत्तम है या सही है, किस माला से हम कौन सा मंत्र जाप कर रहे हैं, क्या वो सही है या नहीं है। तो इसी से संबंधित जानकारी लेकर मैं आ जाई हूँ। आपको मैं बताती हूँ कि कौन सी माला से हमें किस देवता का मंत्र जाप करना चाहिए और क्यों करना चाहिए। देखिए मित्रों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, हम जो नित्य पूजा करते हैं उसमें हम मंत्र जाप करते हैं, तो उसकी बात मैं बाद में करूँगी। सबसे पहले हम बात करते हैं कि हमें कौन सी माला से कौन, आ, कौन से देवता का मंत्र जाप करना चाहिए। देखिए, जब आप कोई भी मंत्र जाप करते हैं तो जो उस मंत्र की ऊर्जा होती है वो आपकी माला में आ जाती है। तो इसके लिए आपको माला का होना आवश्यक है। कुछ व्यक्तियों का ये भी प्रश्न होता है, क्या हम करमाला पर भी जाप कर सकते हैं। देखिए, पहली बात तो ये कि करमाला का नियम अलग होता है और जिस तरीके से लोग अधिकांशतः करमाला का प्रयोग करते हैं वो पूर्णतः गलत होता है। करमाला के लिए मैं एक आपको अलग से वीडियो बना के दूंगी जिसमें आपको मैं बताऊंगी कि किस प्रकार से आप करमाला से आप जाप कर सकते हैं। लेकिन करमाला में आप जाप कर सकते हैं, लेकिन उसका जाप करने का नुकसान ये होता है कि जब आप करमाला करते हैं तो करमाला करने से आपका कुछ भी सिद्ध नहीं होता है। जबकि उल्टा अगर आप माला के द्वारा कोई मंत्र जाप करते हैं तो इससे आपकी माला सिद्ध होने लगती है, आपकी माला जागृत होने लगती है। दूसरी बात, आपको ये विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए कि आप कोई भी माला बाजार से ला करके तुरंत जाप ना करें, क्योंकि कुछ लोग ऐसा करते हैं, माला बाजार से लेकर आते हैं और उस पर जाप करना प्रारंभ कर देते हैं। क्योंकि कोई भी माला का प्रयोग करने से पहले पहले उसको अभिमंत्रित किया जाता है, उसके बाद ही उस पर जाप किया जाता है। और अभिमंत्रित की गई माला के द्वारा जाप करने से ही आपका जो मंत्र होता है वो सिद्ध होता है और माला भी आपकी सिद्ध होने लगती है। और मा-, जब माला सिद्ध होती है तो वो आपको आपके प्रश्नों के उत्तर भी देती है, बहुत सारे कार्य सिद्ध माला करती है। या फिर जो ऊर्जाएं होती हैं, जब आप मंत्र जाप करते हैं तो कोई भी ऊर्जा जो होती है माला के सुमेरु पर आ, आकर बैठ जाती है। जो सुमेरु आप जानते हैं, सुमेरु होता है जो माला के ऊपर एक अलग से मन का होता है और उसके ऊपर धागे निकले रहते हैं, वही सुमेरु होता है। और उसी पर भी कोई भी ऊर्जा होती है आकर विराजमान होती है जब मंत्र जाप आप करते हैं। तो इसलिए मंत्र जाप करने के लिए माला का होना बहुत आवश्यक है। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि माला कौन सी देवता की कौन सी होनी चाहिए, तो ये जानकारी अब शुरू होती है। देखिए, अगर आप भगवान शिव की पूजा करते हैं, भगवान शिव की पूजा ब्रह्मांड के स्वामी हैं, सबसे उच्च देवता भगवान शिव हैं, तो उनकी पूजा के लिए रुद्राक्ष की माला का ही प्रयोग करना चाहिए, क्योंकि रुद्राक्ष की जो उत्पत्ति हुई है वो भगवान भोलेनाथ के आंसुओं से हुई है।
तो हमें उनकी साधना करने के लिए, उनकी पूजा करने के लिए रुद्राक्ष की माला का ही चयन करना चाहिए। साथ ही अगर हम काली साधना भी करना चाहते हैं, माँ काली की पूजा करना चाहते हैं, या फिर अगर हम कोई शमशानी साधना करना चाहते हैं, जैसे बैताल साधना करना चाहते हैं, तो उसके लिए भी रुद्राक्ष की माला सर्वोत्तम होती है। देखिए, रुद्राक्ष की माला जो होती है वो सर्वार्थ सिद्धि देने वाली है, इसलिए रुद्राक्ष की माला का प्रयोग सर्वश्रेष्ठ माला माना जाता है। और ये जो माला होती है रुद्राक्ष की माला, ये किसी भी साधना में प्रयोग की जा जा सकती है। तो इसलिए रुद्राक्ष की माला हम सर्वोत्तम मानते हैं किसी भी साधना में। साथ ही अगर आप वैष्णव संप्रदाय से जुड़े हुए हैं, भगवान विष्णु को मानने वाले हैं, तो आपको तुलसी की माला का प्रयोग करना चाहिए। या फिर अगर आप भगवान विष्णु की जो राजसिक साधना होती है उसमें आपको तुलसी की माला का प्रयोग करना चाहिए। तुलसी की माला वैष्णव के जो संप्रदाय के लोग होते हैं उनके लिए सर्वोत्तम मानी जाती है और भगवान विष्णु के जो सामीप्य को प्राप्त करने वाली माला होती है वो तुलसी माला ही होती है, क्योंकि भगवान विष्णु को तुलसी बहुत प्रिय है, तुलसी पत्र बहुत प्रिय है और तुलसी की लकड़ी भी भगवान विष्णु को बहुत प्रिय होती है। और माँ दुर्गा की अगर आप साधना करना चाहते हैं, यहाँ पर बात साधना की हो रही है, नित्य पूजा की नहीं है। साधना विशेष रूप से की जाती है, नित्य पूजा आप सामान्य रूप से करते हैं। तो यहाँ पर साधना की बात है, तो इस बात को भी आप आ, इसकी बात को भी आप विशेष रूप से समझें। अगर आप माँ दुर्गा की साधना करना चाहते हैं तो साधना में आपको लाल चंदन की माला का प्रयोग करना चाहिए माँ दुर्गा की पूजा में। अगर आप हनुमान जी की कोई साधना करना चाहते हैं, हनुमान जी को प्रसन्न करना चाहते हैं, या फिर हनुमान जी की आप इष्ट रूप में साधना करना चाहते हैं, साधना पर आप ध्यान दीजिएगा। अगर आप साधना करना चाहते हैं, साधना को बोला जाता है अगर ग्यारह दिन की, इक्कीस दिन की, इकतालीस दिन की साधनाएँ होती हैं जो दिनों में निश्चित होती हैं, बाकी जो सामान्य पूजा होती है वो अलग होती है। तो जो नित्य प्रति की जाती है वो सामान्य पूजा होती है और जो दिनों में बंधी होती है वो साधना होती है। तो अगर आप हनुमान जी की इष्ट रूप में साधना करना चाहते हैं तब भी आप रुद्राक्ष की माला का प्रयोग कर सकते हैं। अगर आप माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करना चाहते हैं तो आपको स्फटिक की माला का प्रयोग करना चाहिए। साथ ही माँ लक्ष्मी के मंत्रों का जाप कमल गट्टे की माला पर भी किया जा सकता है और कमल गट्टे की जो माला होती है वो माँ लक्ष्मी के जाप के लिए विशेष रूप से प्रयोग की जाती है और ये मार्केट में मिल जाती है। लेकिन फिर वही बात है कि माला का अभिमंत्रित होना बहुत बहुत ज़रूरी होता है। अगर आप भगवान कृष्ण को प्रसन्न करना चाहते हैं या उनके किसी भी अवतार, जो भगवान कृष्ण और भगवान विष्णु ने जो भी अवतार लिए, क्योंकि भगवान विष्णु ने चौबीस अवतार लिए हैं, तो चौबीस अवतारों में से अगर आप उनके कोई से भी अवतार का जाप करना चाहते हैं, उनकी साधना करना चाहते हैं अगर आप, तो आपको तुलसी की माला लेनी होगी। तुलसी की माला फिर वही बात है, उनको बहुत प्रिय होती है।
अगर आप रुद्राक्ष का, जैसे मैंने पहले भी बताया है, रुद्राक्ष की माला से आप कोई भी मंत्र जाप कर सकते हैं और जो मंत्र होते हैं रुद्राक्ष की माला पर जो जाप किए जाते हैं वो बहुत ही प्रभावशाली हो जाते हैं। तो इसलिए आप रुद्राक्ष की माला से ही अधिकांश से मंत्रों का जाप कर सकते हैं। लेकिन अगर आप रुद्राक्ष की माला अपने गले में धारण करना चाहते हैं, जैसे बहुत व्यक्ति ऐसे होते हैं जो रुद्राक्ष की माला को गले में धारण करते हैं, आप धारण कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपके कुछ अलग नियम होते हैं। उसके लिए अगर आप माला गले में धारण करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको लहसुन प्याज का बिल्कुल भी सेवन नहीं करना है, मांस का बिल्कुल भी सेवन नहीं करना है, किसी भी प्रकार का मदिरा आदि का सेवन आपको नहीं करना है, तभी आप रुद्राक्ष की माला को गले में धारण कर सकते हैं। अगर आप धन चाहते हैं, धन प्राप्ति चाहते हैं, तो अगर धन प्राप्ति के लिए कोई भी साधना करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको स्फटिक की माला का ही प्रयोग करना चाहिए, क्योंकि माँ लक्ष्मी की जो साधना होती है उसमें स्फटिक की माला या कमलगट्टे की माला का ही प्रयोग किया जाता है। और अगर आप तुलसी माला को गले में धारण करना चाहते हैं, जाप करना चाहते हैं वो अलग बात है, अगर आप तुलसी माला को भी गले में धारण करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको यही नियम आ, करना होगा जिसमें आपको लहसुन प्याज मांस आदि का सेवन बंद करना पड़ेगा। भगवान विष्णु की अगर आप साधना करना चाहते हैं, भगवान विष्णु की पूजा की करना चाहते हैं तो उसके लिए आप लाल चंदन की माला का भी प्रयोग कर सकते हैं। लाल चंदन की माला उत्तम होती है भगवान विष्णु की साधना के लिए और सामान्य पूजा के लिए भी। देखिए, जिनको बार बार नज़र लगती है, ऐसे बहुत से लोग होते हैं जिन जो ये शिकायत करते हैं कि उनको बार बार नज़र लगती है या उन पर बार बार कोई ना कोई तंत्र मंत्र करता रहता है, यानी तंत्र मंत्र टोना टोटका इस प्रकार की क्रियाएं अगर उन पर चलती रहती है तो ऐसे व्यक्तियों को अपने गले में लाल चंदन की माला धारण करनी चाहिए। लाल चंदन की माला सर्वश्रेष्ठ होती है, ये आपको नज़र दोष से बता बचाती है, साथ ही किसी भी प्रकार के तंत्र मंत्र टोने टोटके से आपकी रक्षा करती है। बगलामुखी भगवान बृहस्पति और गणेश जी भगवान की पूजा के लिए और साधना के लिए, जैसा कि आप जानते हैं कोई भी साधना जो की जाती है विशेष रूप से की जाती है साधना के लिए, तो बगलामुखी के लिए, भगवान गणेश जी के लिए और बृहस्पति के लिए हल्दी की माला का ही प्रयोग करना चाहिए। हल्दी की माला उत्तम होती है और माला जो होती है वो बिल्कुल वैसी ही होती है जैसे चंदन की माला होती है, उसी प्रकार से उसकी बनावट भी होती है और ये आपको मिल जाती है आराम से और इसका प्रयोग ही आपको करना चाहिए। और अगर आप इसको गले में धारण करना चाहते हैं तो गले में धारण कर सकते हैं, लेकिन पुरुष इसको बिल्कुल भी गले में धारण ना करें, क्योंकि ये पुरुष धारण नहीं कर सकते, स्त्रियाँ कर सकती हैं और स्त्रियों में भी कुंवारी कन्याएँ कर सकती हैं जिनका विवाह नहीं हो रहा है, वो हल्दी की माला गले में धारण कर सकती हैं। देखिए, गले में धारण करने से माला का अपना प्रभाव आता है, अलग ही ऊर्जा एक उत्पन्न होती है माला के अंदर। तो इस प्रकार से आप गले में धारण कर सकते हैं।
लेकिन आपको एक बात बिल्कुल विशेष रूप से ध्यान में रखनी है कि जो जाप माला है उसका आपको अलग रखना है और जो आपको गले में धारण करने वाली माला है उसको अलग रखना है, क्योंकि जिस माला से आप जाप करते हैं उसको आप गले में नित्य प्रति धारण चौबीस घंटे नहीं कर सकते। अगर आपको गले में धारण करनी है तो उसके लिए आपको अलग माला लेनी ही होगी। साथ ही आपको ये विशेष रूप से ध्यान रखना है कि माला को कोई व्यक्ति अशुद्ध हाथों से ना छुएं। अभिमंत्रित माला को बिल्कुल भी अशुद्ध हाथों से नहीं छूना चाहिए। उसको गले में केवल दो चार मिनट के लिए ही धारण किया जाता है, ज़्यादा से ज़्यादा दस मिनट के लिए। उसके बाद उतार करके वापस जो आपकी गोमुखी होती है उसमें रख दिया जाता है। और हर व्यक्ति की माला अलग अलग होनी चाहिए। एक ही माला एक व्यक्ति जाप करे, जिसके नाम से अभिमंत्रित है वही उस माला से जाप करे। ये नहीं कि एक ही माला से पति पत्नी बच्चे आदि सभी जाप करने लगे। तो ये नियम आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है जपमाला के समय। और जैसा कि अब बात आती है कि सामान्य पूजा में हम कौन सी माला का प्रयोग करें, जो हम सामान्य नित्य प्रति की पूजा करते हैं उसमें आपको मित्रों रुद्राक्ष की माला का प्रयोग करना है, क्योंकि रुद्राक्ष की माला पर आप कोई भी मंत्र आसानी से कर सकते हैं। और आपको एक बात विशेष ध्यान रखनी है कि रुद्राक्ष की जो माला होती है उसमें आपको कुछ भी सोचना नहीं पड़ता। आपको कोई भी मंत्र, माँ काली का मंत्र हो सकता है, माँ दुर्गा का मंत्र हो सकता है, कृष्ण जी का भी मंत्र हो सकता है, कोई भी मंत्र आप आसानी से रुद्राक्ष की माला पर कर सकते हैं। तो इसमें आप बिल्कुल भी संदेह में ना रहें कि हम कौन सा मंत्र कौन सी माला पर जाप करें। तो मित्रों ये तो थी जानकारी। माँ भगवती से यही प्रार्थना करती हूँ कि वो आपके भंडारे भरती रहे और आपकी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करती रहे। आपसे फिर मिलूंगी अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए जय महाकाली, जय महाकाल।